तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Raghuveer Rawat Pahadi Vlogs में। आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। और आज के ब्लॉग की शुरुआत कर रहे हैं। तो आज के ब्लॉग में आपको देखने के लिए मिलेगा नीलकंठ महादेव मंदिर इठारना। तो कोई नीलकंठ महादेव मंदिर इठारना कहता है, कोई Shiv Mandir itharna कहता है और कोई इठारना मंदिर कहता है। तो काफ़ी नामों से इसको जाना जाता है। तो चलिए अभी मैं निकल रहा हूँ नीलकंठ महादेव मंदिर के दर्शन के लिए। आज सोमवार है, तो आप लोग भी बने रहिए वीडियो में और महादेव के दर्शन कीजिए और महादेव का आशीर्वाद आपको भी और हम सबको भी मिलेगा। तो बने रहिए वीडियो, वीडियो में और चलते हैं महादेव मंदिर की तरफ। तो देखिए इठाने वाली रोड पर जब आप चल रहे हैं तो जितनी जितनी आप हाइट में जाते रहेंगे, ऊंचाई पर पहुंचते रहेंगे, उतने ही ऊपर से आपको बहुत सुंदर सुंदर दृश्य दिखाई देखने को मिलता है। सामने देखिए वो देहरादून का एयरपोर्ट है, जॉली ग्रांट एयरपोर्ट, ये जो सामने दिख रहा है। ये सुबह सुबह का टाइम है तो थोड़ा ऐसा लग रहा है जैसे कोहरा सा लगा हुआ है। और ये सामने जो है ना, ये थानो गांव है, ये सामने थानो है, ये जो दिखाई दे रहा है, ये सामने थानो गांव है। और इसके बगल में नीचे की साइड जो दिखाई दे रहा है ना, ये है सूर्यधार। ये देखिए यहाँ प्लॉटिंग चल रही है, ये सूर्यधार है। और इससे ऊपर जो सामने पहाड़ों पर दिख रहे हैं छोटे छोटे घर दिखाई दे रहे हैं, वो है सनगांव। ये सनगांव है। तो ये काफी दूर पर हैं, बहुत दूर पहाड़ों पर ये दिखाई दे रहे हैं। तो फोटो भी साफ नहीं आ रही है इनकी। तो ये सनगांव है और ये यहाँ की ये ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ देखिए। और आज मौसम बिल्कुल ख़राब हो रखा है, ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल बारिश आने वाली है। बादल बिल्कुल काले काले दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है बारिश आ जाए। तो अभी मुझे निकलना है Shiv Mandir itharna के लिए, तो उसी रोड पे मैं अभी हूँ। तो चलिए बने रहिए वीडियो में और आगे आपको दिखाते रहेंगे। और नीचे सामने ये जो दिखाई दे रहा है ये है काटल गांव और वो सामने है ड्रीम वैली रिसोर्ट और नीचे है हमारी वाली रोड। ये नीचे सेला चौकी वाली नदी जो नीचे दिखाई दे रही है। ये गांव है काटल। और सा-, तो सामने दिखाई दे रहा है ये है फरती। तो अभी मैं फरती के पास पहुंच गया हूँ और यहाँ से फरती से देखिए ऊंची ऊंची पहाड़ की चोटियां कैसे सुंदर दिखाई दे रही हैं। एक पहाड़ के पीछे दूसरा पहाड़ और दूसरे के पीछे तीसरा पहाड़। देखिए कितना सुंदर सा दृश्य दिखाई दे रहा है।
फरती में पहुंचने के बाद आप थोड़ी देर खड़े होकर जो है चारों तरफ का दृश्य देखेंगे ना तो आपको बहुत सुंदर नज़ारे नजर आएंगे। ये सामने दिखाई दे रहा है इठारना गांव, ये देखिए ये सामने है इठारना गांव। और यहीं से होकर के मुझे जाना है सामने जो मंदिर दिखाई दे रहा है नीलकंठ महादेव मंदिर इठारना, इस पे पहुंचना है मेरे को अभी। तो अभी जो है काफ़ी लंबा रूट है इस पे पहुंचने के लिए। और ये सामने दिखाई दे रहा है इठारने का इंटर कॉलेज है, जो इठारना गांव के बच्चे सब यहाँ पढ़ने आते हैं। और सामने ये दो तीन रिसोर्ट हैं यहाँ पर बने हुए, तो यहाँ पर रुकने की व्यवस्था भी है आप लोगों को। अगर आप ये सोचकर चलते हैं कि एक दिन या दो दिन इठारना में रुकें तो रुकने की आपको सब व्यवस्था मिलेगी। तो देखिए पहुंच गए हम शिव मंदिर में। तो ये मंदिर का गेट है यहाँ पर, और यहाँ से अब अंदर जाएंगे दर्शन करने के लिए। तो बने रहिए वीडियो में और आप लोग भी दर्शन करिए आज नीलकंठ महादेव मंदिर इठारना के। तो दर्शन करिए, आज सोमवार है तो मैं भी महादेव के दर्शन करने के लिए आया था। उनका चलिए बहुत टाइम बाद, सावन के बाद आज मैं यहाँ पर आया हूँ, सावन में आया था। जय शंभू महादेव, जय हो मेरे बाबा भोलेनाथ, तुम्हारी सदा ही जय जयकार हो। दीनानाथ की जय हो, काशी विश्वनाथ की जय हो, नीलकंठ भगवान तुम्हारी सदा ही जय जयकार। हर हर महादेव शंभू काशी विश्वनाथ की जय हो, नीलकंठ भगवान तुम्हारी सदा ही जय जयकार हो। नमः शिवाय शंकराय भोलेनाथाय। बहुत सुंदर दर्शन आज हुए हैं महादेव के। बिल्कुल मंदिर खाली है, अभी कोई नहीं है, सुबह सुबह का टाइम है। शांति से बैठकर दर्शन किए हैं महादेव के। सदा आशीर्वाद बनाए रखना मेरे शंभू, मेरे बाबा, मेरे भोलेनाथ। जय जय शंभू दीनानाथ की जय हो महादेव की। तो भगवान भोलेनाथ के ही बगल में है नागराज भगवान का मंदिर। तो ये हमारे नागराज भगवान है, नागराजा देवता जिसको बोलते हैं हमारे गढ़वाल में। तो ये उनका सुंदर सा मंदिर है। तो आज इनके भी बहुत सुंदर दृश्य और बहुत सुंदर दर्शन हुए हैं। जय जय मेरे नागराजा भगवान, नागवंशी नाग देवता सदा अपनी कृपा बनाए रखियो। पर है एक माता रानी का मंदिर भी, तो दर्शन करिए माता रानी के और खूब कृपा बनाए रखिए माँ हम पर और आप सभी लोगों पर माता रानी का खूब आशीर्वाद बना रहे। तो जय हो माता रानी की। माँ अम्बे जगदम्बे दुर्गे।
सिद्धिदात्री माता रानी, तुम्हारी सदा ही जय जयकार हो। माँ अम्बे की जय हो, जगदम्बे की जय हो। तो दर्शन कर लिए हैं महादेव के, और ये है महादेव का मंदिर, बाबा भोलेनाथ का, नीलकंठ महादेव का। तो यहाँ पर एक ही साथ तीन मंदिर है। बाबा, ये पहले वाला बाबा भोलेनाथ का मंदिर है, ये दूसरा नागरजा भगवान का मंदिर है, और तीसरा जो है माता रानी का मंदिर है। तो बहुत सुंदर यहाँ का दृश्य, पहाड़ों के बीच में बसे हुआ है महादेव। चारों तरफ बड़े बड़े पहाड़ हैं और इन पहाड़ियों के बीच में महादेव का मंदिर अपने आप में एक बहुत सुंदर खूबसूरत वादियों के बीच में। तो दर्शन हो गए हैं और अब धूप भी लग गई है फर्स्ट क्लास। सुबह तो ऐसे लग रहा था कि बारिश होने वाली है, लेकिन अब मौसम बदल गया है और सुंदर पहाड़ियों पर धूप खूब आ गई है। यहाँ पे ये हनुमान जी का मंदिर है और देखिए सामने पहाड़ों की सुंदरता और ये सामने इठारना गांव कैसे दिखाई दे रहा है। और सामने से निकलते हुए सूर्य भगवान महादेव बादलों के बीच से निकल गए हैं। तो ये बिल्कुल चारों तरफ बड़े बड़े पहाड़ हैं और इन पहाड़ियों के बीच में ये महादेव का मंदिर बहुत सुंदर दिखाई देता है। और यहीं पर बगल में एक रुद्राक्ष का पेड़ है, ये वाला, ये रुद्राक्ष का पेड़ है और छोटे छोटे रुद्राक्ष इस पर अभी लगे हुए हैं। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए, ये जो है ना, ये रुद्राक्ष हैं लगे हुए, ऐसे होते हैं छोटे रुद्राक्ष। तो अभी तो ये लग ही रहे हैं और कुछ टाइम बाद ये बड़े होंगे, फिर उसके बाद ये सूख के नीचे गिर जाते हैं। बहुत बड़ा पेड़ है रुद्राक्ष का। ये वाला नागरजा भगवान का मंदिर है और इसके ठीक आगे जो है इन तीनों मंदिरों के बीच में एक बहुत बड़ा ये पीपल का पेड़ है। तो देखिए लोग जो हैं प्रसाद वगैरह चढ़ाते हैं तो उसके बाद चुनियाँ जो है यहाँ पर बांध के चले जाते हैं और कुछ मनोकामना महादेव से, माता से, नाग राजा भगवान से कुछ मांग के जाते हैं। तो इसलिए वो यहाँ पर देखिए चुनियाँ बांध देते हैं। तो ये वाली देखिए कैसे लग रहा है, ये पीपल की पेड़ की शाखा है और इन्हीं शाखा को जो है नीचे पत्ते आ रखे हैं, इन्हीं पे देखिए कैसे चुन्नी बांध दी और ये बहुत सुंदर सा वो बना रखा है। तो ये महादेव की लीला है। पर ये जल रहा है महादेव का धुना, धुनी जलाइए यहाँ पर बाबा भोलेनाथ की। ये देखिए भोलेनाथ के मंदिर के ठीक आगे एक बहुत बड़ा ग्राउंड है, जहाँ पर सावन के महीने में मेला लगता है और हजारों लोग यहाँ दर्शन करने के लिए आते हैं। तो बहुत बड़ा ग्राउंड है ये और बहुत जगह है इसमें और लाखों भक्त लोग भी यहाँ पर अगर दर्शन करने के लिए आ जाएं तो भाई जगह कम नहीं पड़ सकती, इतनी ज़्यादा जगह यहाँ पर। एक बहुत बड़ा ग्राउंड है भगवान भोलेनाथ के मंदिर के ठीक सामने और ये सामने महादेव की जो मंदिर के ठीक सामने ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ हैं, बहुत सुंदर सा दृश्य इनका दिखाई देता है। सामने जो गांव दिखा रहा है, दिख रहा है, ये है फरती और दूर से भगवान भोलेनाथ के मंदिर के दर्शन कुछ ऐसे दिखाई देते हैं। यहाँ से एंट्री गेट, यहाँ से अंदर जाके महादेव के दर्शन कीजिए, इन खूबसूरत हसीन पहाड़ियों का आनंद लीजिए। भाई आज सोमवार का दिन था और अचानक ही प्रोग्राम बना के चलिए महादेव के दर्शन करने चलते हैं और आज निकल पड़े सुबह ठीक आठ बज के बाईस मिनट पर। मैं जो ये मेन रोड है इठारना वाली मंदिर के लिए जो आती है उस पर चल पड़ा दर्शन करने के लिए और नौ बज के बाईस मिनट पर मैं ठीक मंदिर में पहुंच गया। पूरा एक घंटे का टाइम लगता है अगर आप धीरे धीरे आते हैं, क्योंकि सुबह का टाइम है और आजकल बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है हमारे यहाँ पर दोबारा से। बीच में एक बार मौसम गर्म हो गया था तो फिर ठंड हो गई, तो सुबह काफ़ी ठंड लग रही थी, तो मैं जैकेट वगैरह पहन के आया हूँ और ठीक एक घंटे में मैं यहाँ पर पहुँच गया हूँ। दर्शन कर लिए हैं महादेव के, बहुत खुले खुले दर्शन हुए हैं। खाली मंदिर है इस समय, सुबह सुबह इस समय अभी कोई नहीं है। और अब मैं निकल रहा हूँ वापसी अपने घर के लिए। तो वो कहते हैं ना कि तसल्ली से दर्शन करने होते हैं, तो तसल्ली से दर्शन हुए हैं और आप लोगों को भी महादेव के तसल्ली से दर्शन करने हैं ना, तो ऐसे खुले टाइम पे आइए। जैसे इस समय है तो इस समय बहुत कम लोग मंदिर में आते हैं और आप लोगों को बहुत अच्छे दर्शन होते हैं, खुल के दर्शन कर सकते हैं आप लोग। चाहे आप एक घंटा बैठें, दो घंटा बैठें महादेव के चरणों में, तो आप आराम से बैठ सकते हैं। और जैसे आप किसी पर्व पे आते हैं, जैसे अब शिवरात्रि आएगी, बहुत ज़्यादा भीड़ रहेगी, तो जल्दी जल्दी में दर्शन करने होते हैं। और जैसे सावन का महीना होता है उस टाइम तो खचाखच भरा हुआ रहता है, यहाँ चारों तरफ दुकानें लगी हुई होती हैं और बहुत ज़्यादा भीड़ रहती है, तब भी बहुत जल्दी जल्दी दर्शन कराते हैं कि चलिए चलिए एकदम बस भीड़ लगी है, भीड़ लगी है। तो आज आराम से दर्शन हुए, मन को बहुत तसल्ली हुई।
तो चलिए अब निकलते हैं घर को और भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आप पर और हम सब पर बना रहे। तो इसी के साथ निकल रहे हैं घर को और मिलते हैं अभी नीचे रास्ते में। तो चलिए चलते चलते इन खूबसूरत हसीन पहाड़ी वादियों के बीच से मैं आप लोगों को एक बात अपनी बताना चाहता हूँ कि जो मेरा पहले वाला चैनल था, Raghuveer Rawat ब्लॉग, जो मेरा यूट्यूब चैनल था पहले वाला, वो असल में अब नहीं है। दरअसल वो ये हुआ ये कि मेरा जो है फ़ोन लॉक हो गया और फ़ोन लॉक हो गया तो जब मैंने उसका लॉक खुलवाया तो फिर मेरा जो है सारा डेटा उड़ गया फ़ोन का और मेरे पास सिर्फ़ एक ईमेल बची हुई थी और पासवर्ड मैं भूल गया, पासवर्ड मुझे याद रहा नहीं, ईमेल थी, लेकिन ईमेल से जो है वो जो मेल रिकवर नहीं हो पाई क्योंकि पासवर्ड था नहीं और वो जो मेरा पुराना वाला यूट्यूब चैनल था वो सब बेकार हो गया क्योंकि मेल रिकवर ही नहीं हो पाई, उसको नया पासवर्ड मिला ही नहीं, डालने का ऑप्शन ही नहीं आया। और एक मतलब दस दिन से मैं यही कोशिश कर रहा था कि मेरी जो पुरानी वाली ईमेल आईडी है वो यूट्यूब चैनल मेरा वापसी आ जाए, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी वो वापसी नहीं आया है। बहुत ट्राई करी है, बहुत जगह ट्राई करी है, लेकिन वो वापसी नहीं आया है। और तो फिर मैंने लास्ट में सोचा है कि यार ये तो अब वापसी नहीं आएगा, तो ये मेरे लिए एक बहुत दुख की बात थी क्योंकि उसमें मेरे 1200 सब्सक्राइबर हो गए थे और मेरा गूगल एडसेंस जो वेरीफाई करने के लिए पिन आता है वो आने ही वाला था। तब तक के लिए भगवान भोलेनाथ क्यों नाराज़ हो गए समझ में बात नहीं आई और जो है मेरा चैनल उड़ गया। तो अब उन लोगों से मैं विनती करना चाहता हूँ कि जो लोग मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़े हुए थे, जो लोग मेरी वीडियो देखते थे, उन लोगों से फिर दोबारा विनती करता हूँ कि एक बार अपना वही प्यार और आशीर्वाद फिर बनाए रखें और फिर मेरे को आगे की तरफ़ अग्रसित करें और अपना आशीर्वाद बराबर बनाए रखें। और दोबारा से जो मेरा नया ये अब चैनल है तो वो Raghuveer Rawat व्लॉग था, तो इसमें मैंने सिर्फ थोड़ा सा चेंज किया है, Raghuveer Rawat Pahadi व्लॉग कर दिया है इसमें, तो इसमें मैंने पहाड़ी ऐड कर दिया है। तो Raghuveer Rawat Pahadi व्लॉग अब मेरा नया यूट्यूब चैनल है, तो उसको खूब सब्सक्राइब करना और अपना ढेर सारा प्यार देना और अपने लोगों के साथ शेयर करना और लोगों को बताना ज़रूर कि भाई ऐसा है ये चैनल अब पुराना वाला नहीं है, जो Raghuveer Rawat व्लॉग था वो अब चैनल नहीं है, अब है Raghuveer Rawat Pahadi व्लॉग। तो अपना खूब आशीर्वाद देना, ढेर सारा प्यार देना और फिर एक बार उसी रफ्तार से मेरे को आगे बढ़ाना। तो रास्ते में चलते हुए सबसे पहले आपको यहाँ पर महादेव के दर्शन होते हैं और उसके बाद आपको मंदिर में महादेव के दर्शन होते हैं। तो ये बहुत पुराने महादेव जी हैं जो भी यहीं पर विराजमान हैं।
तो चलिए दोस्तों, फाइनली महादेव के दर्शन करने के बाद मैं पहुंच गया हूं अपनी दुकान पर। ये पीछे हमारी दुकान है, यहाँ पर पहुंच गया हूं मैं। और अब आप लोगों को जो है एक बहुत अच्छा वीडियो देखने को मिलेगा और डेली मिलेगा, तो डेली वीडियो देखिए और Raghuveer Rawat Pahadi Vlogs को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और अपना प्यार और आशीर्वाद खूब बनाए रखिए। जो पहले बना हुआ था वो पहले ही तो गया, अब दोबारा से स्टार्ट कर देना। तो चलिए दोस्तों, लेते हैं आप लोगों से इजाज़त और मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में। तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।